नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। bihar सरकार की Supreme Court में एक बार फिर से फजीहत हुई है। Supreme Court ने ये कह दिया है कि क्यों ना सभी आरोपितों को छोड़ दिया जाए, रिहा कर दिया जाए। आखिर किस मामले में bihar सरकार की Supreme Court में फजीहत हुई है और Supreme Court को ऐसा कुछ क्यों कहना पड़ा है? दरअसल श-, bihar में शराबबंदी कानून लागू हुए सात साल तो हो गए, लेकिन bihar सरकार में जो है ने, आ, bihar में इस शराबबंदी कानून के लिए स्पेशल कोर्ट बनवाने के लिए एक ज़मीन तक मुहैया नहीं करवा पाई है। और इतना ही नहीं, आए दिन bihar में शराबबंदी कानून की फजीहत उड़ते दिखती है। इस कानून के वजह से bihar सरकार की भद्द पिटती दिखती है। आए दिन ऐसे मामले सामने आते हैं जिसमें शराब, अ, जो बनाने वाले शराब भट्टी के जो लोग हैं वो पकड़ाते हैं, शर-, जहरीली शराब पीने से लोगों की मौत हो जाती है। हालिया मामला हमने आपको बीते दिन हुई, दिन ही बताया, जहां bihar के सिवान में लगभग पांच लोगों की, एक ही गांव के पांच लोगों की शराब पीने से, यानी जहरीली शराब पीने से मौत हो गई, जिसके बाद अब Supreme Court ने bihar सरकार की फटकार लगाई है, bihar सरकार की फजीहत की है। Supreme Court ने bihar में शराबबंदी और आबकारी अधिनियम से जुड़े एक और मामले की सुनवाई की है। इसके तहत आने वाले मामलों की सुनवाई के लिए विशेष अदालतों को इनका इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया नहीं कराए जाने पर नाराजगी जाहिर की है। इसे स्थापित करने में सात साल की देरी पर नाराजगी जताई। उच्चतम न्यायालय ने सवाल किया कि क्यों नहीं सरकार अदालतों के लिए अपनी इमारतें खाली कर देती। सुनवाई के दौरान न्यायालय ने अधिनियम की धारा सैंतीस दो के तहत राज्य की ओर से न्यायिक मजिस्ट्रेट की शक्तियों को कार्यकारी मजिस्ट्रेट को देने पर भी चिंता जताई, जिसको लेकर patna उच्च न्यायालय ने भी आपत्ति जताई थी। शीर्ष अदालत ने कहा कि वो शराबबंदी अधिनियम से जुड़े मामलों की सुनवाई के लिए जरूरी सुविधाएं मुहैया करने के से लेकर कार्यकारी मजिस्ट्रेट को शक्तियां हस्तांतरित करते सहित सभी पहलुओं पर विचार करेगी। न्यायमूर्ति संजय किशन कौल और न्यायमूर्ति अभय एस ओका ने कहा कि कानून को दो हज़ार सोलह में पारित किया गया, लेकिन अब तक विशेष अदालतें गठित करने के लिए जमीन तक चिन्हित नहीं की गई है। पीठ ने हैरानी जताई कि क्यों नहीं शराबबंदी अधिनियम के तहत आरोपितों सभी, यानी जितने भी आरोपी तब तक पकड़ा है, सभी के इन मामले की सुनवाई के लिए आवश्यक इंफ्रास्ट्रक्चर मुहैया कराने तक जमानत पर रिहा किया जाए। कोर्ट ने bihar सरकार की ओर से पेश वरिष्ठ अधिवक्ता रंजीत कुमार से कहा, आपने वर्ष दो हज़ार सोलह में कानून पारित किया और सात साल बीतने के बावजूद आप विशेष अदालतें गठित करने के लिए अब भी जमीन देख रहे हैं। क्यों नहीं इस कानून के तहत दर्ज मामले के सभी आरोपितों को जमानत दे दें? आप अदालतों के लिए सरकारी इमारतों को खाली क्यों नहीं कर देते? शीर्ष अदालत ने कहा कि इस अधिनियम के तहत तीन लाख अड़सठ हजार आपराधिक मामले दर्ज किए गए हैं, जिनमें से केवल चार लाख एक सौ जिनमें से केवल 4116 मामलों का निस्तारण किया गया है, जो दिखाता है कि ऐसे मामले की सुनवाई न्यायपालिका पर बोझ है। न्यायालय ने कहा, यह यही समस्या है आपकी न्यायपालिका की अवसंरचना और समाज पर पड़ने वाले असर को देखे बिना कानून पारित कर दिया। आप क्यों नहीं समझौते को अगर अवसर रचना समस्या है। शीर्ष अदालत वर्ष 2016 में लागू शराबबंदी कानून से जुड़े मामले की सुनवाई कर रही है। न्याय मित्र की भूमिका निभा रहे गौरव अग्रवाल ने कहा कि उच्च न्यायालय ने कार्यकारी मजिस्ट्रेट की शक्तियों वाले प्रावधान पर आपत्ति जताई है और कानून के प्रावधानों में संशोधन की जरूरत है। पीठ ने कुमार को एक सप्ताह का समय राज्य सरकार से आवश्यक निर्देश प्राप्त करने के लिए देते हुए कहा कि वो इस मामले के सभी पहलुओं पर विचार करेगी। देखिए, bihar के शराबबंदी कानून को लेकर एक बार फिर से Supreme Court में bihar सरकार की भद पीटी है। एक बार फिर से bihar सरकार को फटकार लगाई गई है। फटकार इसलिए लगाई गई है क्योंकि bihar में शराबबंदी कानून लागू हुए सात साल तो हो गए, लेकिन अब तक स्पेशल कोर्ट के लिए bihar सरकार एक जमीन तक मुहैया नहीं करवा पाई है, जिसके लिए Supreme Court ने कहा है कि क्यों ना अब तक जितने भी आरोपित पकड़ाए गए हैं शराब पीने में, शराब मामले में, उन्हें हम छोड़ दें, उन्हें हम रिहा कर दें, क्योंकि आप लोग अब तक एक जमीन तक मुहैया नहीं करवा सके और आप कहते हैं कि bihar में शराबबंदी कानून लागू है। तो देखिए, bihar में शराबबंदी कानून को लेकर आए दिन bihar सरकार कटघरे में खड़ी होती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के ऊपर आए दिन ये आ, सवाल खड़ा होता है कि bihar में अगर शराबबंदी पूरे तरह से लागू है तो जहरीली शराब पीने से लोग मरते कैसे हैं। अगर bihar सरकार कहती है कि हम पूरे तरह से सफल है bihar में शराबबंदी कानून लागू करने में, और इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार bihar विधानसभा के शीतकालीन सत्र में विवादित बयान दे देते हैं, ऐसा अजीबोगरीब बयान दे देते हैं, कहते हैं कि जो शराब पिएगा वो तो मरेगा ही, शराब पियोगे तो मरोगे ही। तो इसके बाद जो है अब आपको बताएं, bihar में शराबबंदी कानून को लेकर एक बार फिर से ऐसा लग रहा है कि राजनीति भी गरमाने वाली है। और इतना ही नहीं, Supreme Court तक ने bihar सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है, bihar सरकार के ऊपर एक सवाल उठा दिया है और ये कह दिया है कि क्यों ना bihar में जो भी शराबबंदी कानून के बाद शराब पीने से जो लोग जेल में गए हैं, जिन लोगों को सजा की गई है, उन लोगों को छोड़ दिया जाए, उन लोगों को रिहा कर दिया जाए, क्योंकि आप लोग एक स्पेशल कोर्ट के लिए अब तक जो है एक ज़मीन तक नहीं बना सके हैं। तो चलिए इस खबर में बस इतना ही। और भी वीडियोस और Updates के लिए आप देखते रहे News4Nation.